ठुल्ला भाग तैंतीस। मेघा न जाने कितने लम्हे अपने साथ बटोर के ले जा रही थी, कभी सोचा भी नहीं था कि बॉलीवुड के इतने बड़े स्टार से उसकी अचानक मुलाकात होगी और उसके साथ रिश्ते में बंध जाएगी। मीडिया में हर तरफ टीआर की सगाई की खबरें आने लगी। एक साधारण परिवार की लड़की को बॉलीवुड के बड़े स्टार टीआर ने अपने जीवन साथी के रूप में चुना। मेघा के घर मीडिया का जमावड़ा, लेकिन जब उनको पता चला कि मेघा अभी कुछ ही देर में एयरपोर्ट पर लैंड करने वाली है, मेघा इस बात से अनजान थी कि उसको मीडिया का भी सामना करना पड़ेगा। मेघा के बाहर निकलते ही मीडिया के लोगों ने उस पर सवालों की बौछार कर दी। मेघा जी, बॉलीवुड के इतने बड़े स्टार से सगाई करके कैसा फील हो रहा है? मेघा ने मुस्कुराते हुए गर्दन झुका दी। तभी दूसरा सवाल, मेघा टीआर तो कभी भोपाल नहीं आए, फिर अचानक से ये सगाई, या आप दोनों पहले से एक दूसरे को जानते हो? मेघा कोई जवाब न दे पाई। मेघा के पिता ने बस इतना ही कहा कि हमारे रिलेशन के लोगों की तरफ से रिश्ता आया था। एक पत्रकार ने तो मेघा के मुंह में माइक लगा दिया, प्लीज मेघा जी एक आखिरी सवाल, क्या आप जानती है कि टीआर की एक ही किडनी है? मेघा ने जैसे ही ये सवाल सुना तो उसका माथा घूम गया। आपको कैसे पता? मेघा ने पत्रकारों की तरफ देखते हुए कहा। पत्रकार बोला, मेघा जी वो एक बड़े स्टार है, उनको जुकाम भी होता है तो खबर बन जाती है। आप जानते हुए कि उनको एक किडनी है फिर भी रिस्क उठा लिया। मेघा गाड़ी में बैठ चुकी थी। उसने गाड़ी का शीशा नीचे करते हुए कहा, कैसा रिस्क? कोई रिस्क नहीं है, मैं अपनी किडनी दे दूंगी पर उनको कुछ न होने दूंगी। मेघा की इस बात को लेकर पूरा मीडिया और वहां खड़ी पब्लिक ने तालियां बजाकर उसका स्वागत किया। मेघा की इस बात को टेलीविजन के सभी चैनल दिखा रहे थे। ठुल्ला एयरपोर्ट से घर जा रहा तभी उसकी गाड़ी के सामने से एक अठारह उन्नीस साल की एक लड़की बदहवास सी एयरपोर्ट की तरफ भागी चली जा रही थी। ठुल्ला अपने बॉडीगार्ड से कहकर उस लड़की के बारे में पता कराया तो लड़की ने कहा उसके भैया और भाभी उसे अकेला छोड़कर विदेश जा रहे हैं। ठुल्ला ने उसे अपनी गाड़ी में बिठाकर एयरपोर्ट तक छोड़ने का निर्णय लिया। उस लड़की ने पूरी बातें बताई कि उसका भाई यहाँ का घर बेचकर हमेशा के लिए अपनी पत्नी के कहने से इंग्लैंड जा रहा है, वहाँ उसकी पत्नी के पिता का बड़ा कारोबार है, मेरे कोई भी नहीं है, वो घर भी दो दिन में खाली करना है। एयरपोर्ट पर पता चला कि उस फ्लाइट को गए हुए भी तीन घंटे हो गए। लड़की बहुत रोई। ठुल्ला ने उससे पूछा कि आपको कहाँ ड्रॉप कर दूं, यहीं छोड़ दीजिए, मैं अपने भाई को रोक नहीं रही थी, मैं इसलिए आई थी कि आज रक्षाबंधन का त्योहार था, मैं ये राखी बांधने के लिए उसकी गाड़ी के पीछे भाग रही थी। इतना कहते कहते वो रोने लगी। बात करते करते ठुल्ला उसे अपने बंगले पर ले आया। पोर्च में गाड़ी रुकी तो अर्जुन कहीं निकलने ही वाला था। अरे दुर्गा! अर्जुन उस लड़की को देखकर उसकी तरफ बढ़ा। लड़की ने जैसे ही अपना नाम सुना तो वो अर्जुन की तरफ दौड़ के गई और उसके कंधे से लगकर रोने लगी। ठुल्ला भी गाड़ी से उतर आया था। सभी लोग अंदर आ गए। अर्जुन ने ठुल्ला से बताया कि ये वहीं रहती है जहां मैं और आई पहले रहते थे। ये दुर्गा है, इसका माँ बाप दोनों नहीं है, इसका भाई भी इसका साथ नहीं देता, ये भी मेरी तरह ही खाना बनाने का काम करती थी।
बेचारी बहुत छोटी उम्र से काम कर रही है। ठुल्ला ने दुर्गा से कहा, अब आप कहीं नहीं जाओगे, इसी घर में रहो। उधर आपका जो भी जरूरी सामान है उसको लेकर आओ, ड्राइवर आपके साथ जाएगा। दुर्गा थुल्ला के पैरों में गिर के रोने लगी। थुल्ला ने उसे उठाया और बोला, अब रोने का नहीं और एक अच्छी बहन बन के ये राखी मुझे बांध दो, आज से मैं तुम्हारा भाई हूँ। सभी ने रक्षाबंधन का त्योहार धूमधाम से मनाया। दुर्गा ने पूरा घर संभाल लिया और रहने का एक मजबूत ठिकाना भी मिल गया। थुल्ला ने पहले ही दिन दुर्गा से राखी बंधवाने के तोहफे में रहने के लिए घर में कमरा दे दिया था। साथ ही ये भी इस घर में नौकर की हैसियत से कभी न रहना, तुझे बहन माना है इसलिए तुझे भी वो सब अधिकार है जो एक परिवार में लड़की या बहन के होते हैं। मुझे गर्व होगा उस दिन जब तेरे लिए एक अच्छा लड़का देखकर तेरा घर बसा दूंगा। दुर्गा के आने के बाद किसी भी घर के नौकर को नहीं हटाया था, फिर भी दुर्गा घर के कामों में व्यस्त रहती, सविता का विशेष ख्याल रखती। आज अर्जुन ने थुल्ला को बताया कि कहाँ कहाँ उसकी प्रॉपर्टी है। थुल्ला ने कहा, ये सब आपका काम है, मुझे इन सब से दूर ही रखो। मेरी एक ख्वाहिश है, अगर आप बोलो तो मैं आपको बता दूं। अर्जुन ने कहा, जरूर बता, तेरी हर इच्छा पूरी करने की कोशिश करूंगा। थुल्ला ने कहा, भैयू मैं चाहता हूँ दादी के नाम से एक स्कूल खुले, उसमें जितने भी गरीब बच्चे हैं वो पढ़े और उनसे कोई फीस न ली जाए। स्कूल की जगह से लेकर बच्चों की पढ़ाई तक की सारी जिम्मेदारियों को हम दोनों मिलकर पूरा करें। अर्जुन ने बिना रोक टोक की सहमति दे दी। चूंकि काम तो सब अर्जुन को ही करना था। सरकार की इजाज़त लेकर अर्जुन स्कूल की जगह लेकर निर्माण कार्य शुरू करवा दिया। इस बात की भनक मीडिया या राजीव तक को नहीं थी। इसी बीच सविता ने एक बेटे को जन्म दिया। आई की खुशियों का ठिकाना न था। बड़ी धूमधाम से थुल्ला ने इस जन्मोत्सव को मनाया। आज अर्जुन को लगा ये थुल्ला हम लोगों के जीवन में भगवान बनकर आया है। मेघा भी किसी सेलिब्रिटी से कम अपने को नहीं समझ रही थी। थुल्ला ने जब ये कहा कि हम अपनी शादी इटली जाकर करेंगे, उस शादी में सिर्फ और सिर्फ परिवार वाले ही शामिल होंगे। मेघा ने ये बात अपने पिता को बताई तो चिंतित हो गए। उन्होंने अपने दामाद टीआर से फोन पर बात की तो थुल्ला ने पहले ही उनकी बात को समझते हुए कह दिया, पापा जी आप बस सबके पासपोर्ट रेडी रखिए और मुझे बस इतना बता दीजिए कि आपकी तरफ कितने लोगों को जाना है। पैसों की ज़रा भी फिक्र न करें, क्योंकि अब मेघा मेरी है और जो मेरा है वो सब कुछ मेघा का ही है। ये बात सुनकर एक बेटी के बाप के कलेजे में कितनी ठंडक पहुंची होगी ये एक बेटी का पिता ही समझ सकता है। आज अहिल्या देवी इंटर कॉलेज का उद्घाटन था। थुल्ला आज सुबह सुबह ही राजीव के घर आया था। थुल्ला ने पूरी बात जब राजीव को बताई तो उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। राजीव ने कहा, मैं तो तेरे जन्म जन्म का कर्जदार हो गया।
ठुल्ला ने कहा, मैं चाहता हूँ स्कूल का उद्घाटन रिया मेम साहब के हाथ से हो, क्योंकि मेरा यहाँ तक के सफ़र में मेम साहब ने अहम भूमिका निभाई है। इन्हीं की वजह से मुझे आप मिले, मेरी दादी मिली, इन्हीं की वजह से मुझे अर्जुन भैयू मिला। आपने जो उपकार मेरे ऊपर किए हैं साहब, उनका तो कोई हिसाब ही नहीं बनता। आप मेरे लिए अनमोल हो साहब, और ये अनमोल चीज़ मुझे रिया मेम साहब ने ही दी है। रिया ने बीच में ही टोकते हुए कहा, तुझे कितनी बार बोला मुझे दीदी और इनको जीजाजी बोला कर, पर तू है कि मानता ही नहीं। मेम साहब बचपन में सीखी बात बच्चे के दिल और दिमाग में पत्थर से खींची लकीर की तरह हो जाती। मुझे आज भी आपकी वो झाड़ याद है जब मैंने साहब को जीजाजी कहा था तो आप नाराज़ हो गई। ठुल्ला ने हँसते हुए कहा, अब आप बताओ वो बचपन की आदत को कैसे भूल जाऊँ जो आपने मुझे सिखाई थी। मैं जब भी साहब को भूल से जीजाजी कह देता हूँ तो मुझे आपकी झाड़ याद आ जाती है। अहिल्या देवी इंटर कॉलेज के प्रांगण में चारों तरफ झंडियां लगी थी। प्रांगण के बीचों बीच माताजी अहिल्या देवी की पंद्रह फीट की तांबे की मूर्ति जगमगा रही थी। मीडिया के कुछ लोग ही थे। महाराष्ट्र सरकार ने कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए चालीस से अधिक भीड़ की इजाज़त नहीं दी थी। रिया और राजीव की आंखों में माताजी की मूर्ति देखकर आंसू आ गए थे। रिया ने फीता काटते हुए माताजी की मूर्ति को श्रद्धा सुमन अर्पित किए। सभी ने जोरदार तालियों से राजीव और रिया का स्वागत किया। मूर्ति के नीचे स्वर्ण अक्षरों से मिसेज रिया के करकमलों द्वारा इस इंटर कॉलेज का उद्घाटन किया गया। दिनांक 4 अगस्त 2020।